श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। गुरुजी पंडित pradeep mishra जी के द्वारा बाची जा रही श्री हरि विट्ठल शिव महापुराण कथा पंढरपुर सातवें दिन की कथा आज पूर्ण हो चुकी है। ये कथा मां चंद्रभागा नदी के पवित्र तट से चल रही थी। आज अंतिम दिन की कथा सातवें दिन की कथा पूर्ण हो चुकी है। आज सातवें दिन की कथा में गुरुजी ने तीन अचूक उपायों की जानकारी दी है। साथ ही इस कथा में गुरुजी ने सोमवार के दिन किए जाने वाले बिल्कुल नए उपाय की जानकारी दी थी, जिसे आप नए वर्ष की शुरुआत में 1 जनवरी 2024 शिव सोमवार में करके अधिक से अधिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। उपाय सरल और काफ़ी आसान है, जिसे हम आपको इसी वीडियो के माध्यम से करके भी दिखाएंगे। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपसे कोई भी उपयोगी जानकारी ना छूटे। आज इकतीस दिसंबर श्री हरि विट्ठल पंढरपुर शिव महापुराण कथा में गुरुजी ने कुल पंद्रह उपाय पत्र उपयोगी जानकारियां दी हैं। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। किसी कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुन पाए हैं तो पूरी कथा का रस तत्व, जो कि तीन घंटे की कथा होती है, जिसमें हम सार तत्व आपको इस छोटे से वीडियो में बताने वाले हैं। यह आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। हमारी सबसे बड़ी गलती होती है, हम मंदिर में भगवान ढूंढते हैं पर घर में जो रह रहा है उसमें भगवान नहीं ढूंढ पाते। पति है, पत्नी है, माता है, पिता है, सास है, ससुर हैं, ये भी तो भोलेनाथ का ही स्वरूप हैं। सभी के अंदर भगवान है, पर हम ये गलती करते हैं कि घर में भगवान नहीं ढूंढते। इस दिन हमें घर में भगवान मिल जाते हैं, घर में हम माता पिता की सेवा कर लेते हैं तो हमें भगवान की कृपा प्राप्त होकर ही रहती है। बढ़ते हैं आज की कथा की दूसरी जानकारी की ओर। अगर आपने गरुड़ पुराण पढ़ा होगा तो उसमें लिखा है, जो गाय को झूठा खिला देता है। सब लोगों की ये आदत होती है, घर में जो झूठा निकलता है उसे हम गौ माता को दे देते हैं। तो गरुड़ पुराण में साफ लिखा है कि उसका अगला जन्म कुतिया का होता है। जो तुमने दिया वो तुम्हें प्राप्त होता है, ये निश्चितता है। बढ़ते हैं आज की कथा की तीसरी जानकारी की ओर। आपको जो भी बेलपत्र का प्रयोग बताया जाता है, दूर्वा का जो प्रयोग बताया जाता है, शिव महापुराण कथा में जो रुद्राक्ष का प्रयोग बताया जाता है, जल का प्रयोग बताया जाता है, जल किस तरीके से चढ़ाया जाता है, ये सब शिव महापुराण में लिखा है, तभी हम आपको बताएंगे। जो शिव महापुराण में नहीं लिखा होगा वो हम आपको कभी नहीं बताएंगे, क्योंकि उसका स्मरण पुराणों में होगा, इसे आप पढ़कर अपने जीवन में उतारें। इतने पत्र आते हैं, उन्हें अगर हम अपनी तरफ से कुछ बताते तो उन्हें फ़ायदा नहीं होता। सब कुछ शिव महापुराण में लिखा हुआ ही हम आपको बताते हैं, हम आपको परोसते हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। राधा कृष्ण पाटिल जी पत्र लेकर आए, मुझे चार साल से ब्लड कैंसर है। मैंने बहुत औषधि ली पर दिन प्रतिदिन तबीयत खराब होने लगी। परभणी की कथा मैंने पंडाल में बैठकर सुनी। मेरा बेटा मेरे लिए कथा करने के बाद शिवलिंग पर जल चढ़ाता और मुझे मोबाइल में शिवलिंग का दर्शन कराता था।
मेरी बहू बेटा मंदिर जाकर जल चढ़ाकर बेलपत्र चढ़ाकर मुझे देना शुरू किया और साथ में कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए दवाई खाना शुरू किया, क्योंकि आप कहते हैं डॉक्टर की दवाई लेना भी ज़रूरी है, उसे आपको बंद नहीं करना है। बस वो दवाई आपको कुंदकेश्वर महादेव के नाम लेने से शुरू कर देना है ताकि वो दवाइयाँ भी आपके शरीर में लगने लगे। मेरी तबीयत में थोड़ा आराम मिलने लगा। मैं श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जपने लगी और दूसरी बार जब जांच के लिए गई, कैंसर मेरा चार सालों से था, वो मेरा अब नील आ गया है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। जिसको शिव से मोहब्बत होती है, जिसको शिव से मोहब्बत होती है, फिर उसे फुर्सत नहीं होती है, क्योंकि शिव उसे खाली नहीं रहने देते। जिसके घर में औलाद नहीं, औलाद देकर व्यस्त कर देते हैं। जिसके पास धन नहीं, उसे धन देकर व्यस्त कर देते हैं। जिसका विवाह नहीं हो रहा होता है, उसे का विवाह करके व्यस्त कर देते हैं और जो बीमार है उसे स्वस्थ करके व्यस्त कर देते हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की छठवीं जानकारी की ओर। जब तुम्हें लग रहा है तुम्हारी हार हो रही हो, जब आपको लग रहा है जीवन में दुख है, तकलीफ है, नौकरी भी नहीं लग रही है, व्यापार भी नहीं चल रहा है, विवाह भी नहीं हो रहा है, तब घर में से एक लोटा जल लेकर शिवलिंग पर अर्पित करना शुरू कर दो। घर से निकलते समय अपने घर के भरे हुए घड़े का दर्शन करो और निकल जाओ। शुभ माना जाता है, मंगल होता है। बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। एक रुमाल में पत्र आया जिसमें एक बालिका जिसके शरीर की नस फटकर खून निकलता रहता था, पूरे शरीर से, सर से, कहीं से भी खून निकलता रहता था और बालिका ने संकल्प लिया जब तक ठीक नहीं हो जाती सब कथा पंडाल में बैठकर कथा सुनूंगी, और अब बाबा ने संभाल लिया है, उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। घर में रखा शिवलिंग, गले में डला हुआ रुद्राक्ष, कुबेरेश्वर धाम से लाया गया कंकर शंकर अगर थोड़ा थोड़ा छन जाता है या टूट जाता है तो ये समझ लेना कि कोई बड़ी मुसीबत आने वाली थी जिसे महादेव ने अपने ऊपर झेल ली। इसलिए कहते हैं रुद्राक्ष पहनो, क्योंकि ये आपका वो कवच है जो आपका बाल बाका नहीं होने देगा। जबकि लोग बीमार होने के बाद, मुसीबत आने के बाद रुद्राक्ष पहनते हैं, जबकि उससे पहले ही आपको रुद्राक्ष पहन के रखना चाहिए ताकि मुसीबत आपके ऊपर आए ही ना, बीमारी आपके ऊपर आए ही ना। बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं जानकारी की ओर। पशुपतिनाथ व्रत की जानकारी देते हुए गुरुजी ने कहा कि पशुपतिनाथ व्रत की शुरुआत करने के लिए कोई विशेष या कोई बेकार सोमवार नहीं होता। आप पूरे साल किसी भी सोमवार से पशुपतिनाथ व्रत की शुरुआत कर सकते हैं। गुरुजी ने कहा है, लोग बोलते हैं ये महीना ठीक नहीं है, वो महीना ठीक नहीं है, तो क्या इस महीने में हम पशुपतिनाथ व्रत शुरू करें या नहीं करें? तो गुरुजी ने कहा आप कभी भी व्रत की शुरुआत कर सकते हैं, किसी भी सोमवार से, कोई भी सोमवार से जब आपका दिल करे आप व्रत की शुरुआत कर सकते हैं। कोई भी सोमवार गलत नहीं होता है, सभी सोमवार के सभी मुहूर्त अच्छे हैं। अगर कहीं बाहर जा रहे हो, व्रत रखो, उसे पर गिनो मत। अगर कोई दूसरा व्रत आया है जो रखते आए हो तो वो रख लो, ये व्रत मत रखो। मतलब जैसे कभी-कभी दो व्रत एक साथ पड़ जाते हैं, एकादशी व्रत पड़ जाता है और उस दिन सोमवार का दिन पड़ जाता है, आपके पशुपतिनाथ व्रत का दिन होता है, तो ऐसे में आप पशुपतिनाथ व्रत को ना करें, आप एकादशी व्रत रखें। ऐसे कोई भी व्रत यदि आपके बीच में पड़ जाते हैं तो आप उस व्रत को रखिए और पशुपतिनाथ व्रत अगले सोमवार से फिर रख लीजिए। इस तरीके से आपको व्रत रखना है। यदि रजस्वला धर्म आ जाता है बीच में तो आपको व्रत तो रखना है, पर आपको उस व्रत को काउंट नहीं करना है, गिनना नहीं है, क्योंकि पूजा हो नहीं सकती है। इसी तरीके से आपको ये पांच व्रत करना है जिसमें आपकी पूजा भी हो, व्रत भी रखें और बाहर गए हो तो उस व्रत को छोड़ दे, पर व्रत रखना है, बस काउंट नहीं होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आज की कथा की दसवीं जानकारी की ओर। अनुसुईया जी पत्र लेकर आई। मेरी किडनी में प्रॉब्लम थी। मेरी माँ सीहोर से रुद्राक्ष लेकर आई। शिवलिंग पर जल चढ़ाकर जल मुझे देना शुरू किया। डॉक्टर ने जवाब दे दिया था कि अब नहीं बच पाओगी, और जब सबने साथ छोड़ दिया तब बाबा ने हाथ थाम लिया और मैं ठीक हो गई हूँ। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की ग्यारहवीं जानकारी की ओर। भक्ति जी पत्र लेकर आई। मैं हर दिन प्रदोष काल में मंदिर में जाकर जल अर्पित करती हूँ। अपने कथा में एक चावल का दाना अपना नाम और गोत्र बोलकर प्रदोष काल के दिन बाबा को समर्पित करना, बाबा की कृपा निश्चित प्राप्त होती है और बाबा की कृपा से मुझे एसपी ऑफिस में सरकारी नौकरी की प्राप्ति हो गई है। मैंने मेरे भाई से भी चावल के दाने शिवलिंग पर अर्पित करवाए और जब एग्जाम था तब बेलपत्र में शहद लगाकर उसे शिवलिंग पर अर्पित करवाया और भाई भी नोट प्रेस में सरकारी नौकरी कर रहा है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की बारहवीं जानकारी की ओर। जी ने आज की कथा में त्वचा रोग और सफेद दाग के विशेष उपाय बताते हुए कहा कि पूर्णिमा के दिन गाय का बच्चा जो दूध पी रहा होता है उसके मुख में फेन लग जाता है। उस फेन को प्राप्त करके उसे अपने सफ़ेद दाग या त्वचा रोग में लगा लो और पूर्णिमा की रात को चंद्रमा की रोशनी में बैठ जाओ। चार से पाँच पूर्णिमा करके देखो, सफ़ेद चमड़ी अपने आप अपने पुराने रंग में आना शुरू हो जाएगी। और आज की कथा में गुरुजी ने यही जानकारी दी है। और पिछली कथाओं में इस उपाय को करते समय आपको चंद्रमौली महादेव का नाम भी स्मरण करने को कहा था, तो आप चंद्रमौली महादेव का नाम भी उपाय करते समय स्मरण कर सकते हैं। गाय का फेन आपको लेकर रख लेना है और चंद्रमा की रोशनी में आपको लगाकर बैठना है, इस बात का ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आज की कथा की तेरहवीं जानकारी की ओर। गुरुजी ने बताया, एक बहुला गाय और दूसरी पार्वती माता ने महादेव को निगल लिया था। बहुला गाय के अंदर से नंदीश्वर प्रकट हुए और माता पार्वती ने नासिका से भोलेनाथ को धुएं के रूप में प्रकट होकर धूमवान कहलाए और माता पार्वती धूमवती कहलाई। पूरे भारत में धूमावती माता के केवल दो मंदिर हैं, एक जबलपुर में है जो कि सिवनी जिले के धूमा में और दूसरा दतिया में। पर पार्वती माता के दर्शन सुहागिन स्त्रियां, सौभाग्यवती स्त्रियां नहीं करती हैं, क्योंकि वह बिना श्रृंगार के माता विराजमान हुई हैं, क्योंकि उन्होंने महादेव को निगल लिया था। बढ़ते हैं आज की कथा की चौदहवीं जानकारी की ओर।
आपको लगे आपके बेटा, बहू या बेटी कोई नौकरी या एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उन्हें अच्छे से पूरी मेहनत करने को कहिए। और अगर घर का कोई भी एक सदस्य भी बेलपत्र के वृक्ष के नीचे सफाई कर देता है, झाड़ू लगा देता है या फिर पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके उसका पूजन कर देता है और पांच बेलपत्र अर्पित करके अपनी कामना कर लेता है कि मेरे घर के इस सदस्य की नौकरी लग जाए, तो इसका फल मिलता ज़रूर है। मतलब आपको सोमवार के दिन या जिस दिन प्रदोष का दिन पड़े या मासिक शिवरात्रि हो, हर महीने शिवरात्रि आती है, आप किसी भी शिवरात्रि में इस उपाय को कर सकते हैं या सोमवार के दिन। अभी एक जनवरी नए वर्ष की शुरुआत है तो आप इस नए वर्ष की शुरुआत से इस उपाय को कर सकते हैं। बस आपको बेलपत्ती के वृक्ष के नीचे जाना है, वहाँ पर जो सूखी पत्तियाँ पड़ी हों, थोड़ा कचरा पड़ा हो तो उसको आपको साफ कर देना, अपने हाथों से बुहारी लगा देना है बेलपत्री के वृक्ष के नीचे की, पूरा आपको अच्छे से साफ कर देना है। और इसके बाद आपको वहाँ पर वहीं की मिट्टी का थोड़ा सा आपको पार्थिव शिवलिंग बना देना है। वहीं की मिट्टी को ऊंचा उठा के आपको पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कर देना है। और इसके बाद अपनी कामना करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए नौकरी को लेकर, सफलता को लेकर, अपने परिवार के किसी भी सदस्य की आप उन्नति चाहते हो उसका स्मरण करते हुए आपको पांच बेलपत्र आपको अर्पित कर देना है। अब पांच बेलपत्र आपको अच्छी लेना है, मतलब कहीं से भी खंडित नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है, क्योंकि शिव जी को हमेशा पूर्ण चीज़ ही समर्पित होती है। बेलपत्र आपको अच्छी अच्छी देखते हुए लेना है। पांच बेलपत्र ले लीजिए और पांचों बेलपत्र आप चाहो तो एक साथ अर्पित कर सकते हैं या एक एक करके भी श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए भी पार्थिव शिवलिंग के ऊपर आप अर्पित कर सकते हैं। बस आपको ये उपाय सोमवार के दिन, मतलब कल नए वर्ष की शुरुआत आप इस उपाय से कर सकते हैं। और इसके बाद आप पार्थिव शिवलिंग का विसर्जन भी ज़रूर कीजिएगा। एक कलश में जल लीजिएगा और उसको धीमी धार से आपको पार्थिव शिवलिंग का विसर्जन उसी बेलपत्री के वृक्ष के नीचे कर देना है, क्योंकि हमेशा पार्थिव शिवलिंग जब भी बनाए तो उसका विसर्जन विधि आपको ज़रूर करना चाहिए। बढ़ते हैं अगली पंद्रहवीं जानकारी की ओर। ये कथा आज इकतीस दिसंबर को समाप्त हो गई। उसके बाद गुरुजी की जो अगली कथा है वो चार जनवरी से दस जनवरी दो हज़ार चौबीस में भटिंडा पंजाब में रहेगी। और इसके बाद जो गुरुजी की अगली कथा है जनवरी में सोलह जनवरी से बीस जनवरी मुंबई में रहने वाली है। और फिर जनवरी की एक और कथा है जो कि सत्ताईस जनवरी से स्टार्ट होगी, जो कि दो फरवरी तक वनी यवतमाल महाराष्ट्र में रहने वाली है। आज के इन उपायों से जुड़े मन में कोई सवाल या क्वेश्चन है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर टाइप कीजिएगा।